आज के कंपटीशन मार्केट में सेल को कैसे बढ़ाया जा सकता है, औरों से अलग हटकर व्यापार की रणनीति कैसे तैयार किया जाए कि ग्राहक एक बार शॉप में आए तो बार बार आने की उसे आदत पड़ जाए। आज मैं बिल्कुल जेन्युइन और लेटेस्ट तरीका आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, वो भी कुछ उदाहरण के साथ। अगर आप विचार मंथन करके अपने व्यापार पर लागू करते हैं तो अपने कॉम्पिटिटर को भी कड़ी टक्कर दे सकते हैं। आपका कॉस्मेटिक्स का बिजनेस हो या कुछ और, लेकिन अपने व्यापार के नज़रिए से इसे देखेंगे तो बहुत ही यूजफुल आइडियाज़ आपको इस वीडियो में मिल सकता है, इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, ये मेरा 123वां वीडियो है इस चैनल पर। नया बिजनेस स्टार्ट करने वाला व्यक्ति भी m take channel के सभी वीडियोस को देखकर छह महीने में छह साल के बराबर का अनुभव हासिल कर सकता है। अगर आपका कोई परिचित व्यक्ति नया बिजनेस शुरू करता है और आपसे व्यापार के बारे में सलाह मांगता है तो एक काम कीजिएगा, उसे m take channel का पता बतला दीजिए, वो व्यापार करना बहुत जल्दी सीख जाएगा। दोस्तों नमस्कार, मैं Mohan Thawait m take channel में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। तो आइए शुरू करते हैं। नए ग्राहक को कीमत चौंकाने वाला लगाएं। आपके आसपास जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उससे बिल्कुल अलग करने का प्रयास कीजिए। ग्राहक को उम्मीद से ज़्यादा दीजिए। कस्टमर को अट्रैक्ट करने का प्रयास कीजिए। लुभावने ऑफर्स बतलाएं, क्रॉस सेलिंग फार्मूला अपनाएं। इन सभी पॉइंट को मैं एक ही लाइन में बोलूं तो वो कुछ इस तरह से होगा। मार्जिनल आइटम के साथ वेरी लो मार्जिन और फास्ट बिकने वाला प्रोडक्ट या जिन वस्तुओं को कस्टमर बार बार खरीदता है, ऐसे सिक्का आइटम पर ऐसा डिस्काउंट दीजिए जो किसी भी शॉप पर तो क्या होलसेल काउंटर पर भी ढूंढने से ना मिले। इसे कहते हैं एंटी बैरियर सेल्स टेक्निक। तो चलिए इसे एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। जैसे फाग डियो में मार्जिन कितना रहता है, अगर आप बेचते हैं तो आप जानते हैं, मैं आपकी पोल नहीं खोलूंगा, लेकिन उसके साथ 25 ग्राम फेयर एंड लवली या वीको जिसमें 10 से 15 प्रतिशत के आसपास मार्जिन है, जिसे ग्राहक रेगुलर खरीदता है, उसे रेट टू रेट या केवल दो रुपये मार्जिन लेकर दे दें तो क्या होगा? वो ग्राहक दूसरे शॉप में जाएगा ही नहीं। या फिर ग्राहक जब कोई मार्जिनल आइटम खरीदता है तो उससे एक सवाल कर लीजिए कि सर या फिर मैडम, आप एक नज़र हमारे शॉप के वेराइटीज़ को गौर कीजिए और पांच ऐसे प्रोडक्ट के नाम बतलाइए जो आप यूज़ करते हैं, हम आपको कुछ स्पेशल बेनिफिट देना चाहते हैं। कोई भी पांच आइटम। अब उसने मान लीजिए तीन या पांच आइटम के नाम बतला दिए, तो तुरंत दिमाग लगाएं कि उनमें से कौन सा आइटम वो रेगुलर खरीदता होगा।
जिसमें सबसे कम मार्जिन है। जैसे कि मान लीजिए वो लक्स साबुन यूज़ करता है तो सिंगल पीस या सेट में वो प्राइस लगा दीजिए जो आपकी खरीदी के आसपास है। जैसे चार पीस सौ ग्राम वाले लक्स साबुन का कीमत एमआरपी आज की तारीख में एक सौ बत्तीस रुपये है और होलसेल प्राइस लगभग एक सौ सोलह रुपये के आसपास। तो आप उन्हें चार पीस एक सौ पंद्रह रुपये का रेट बदला दीजिए। साथ ही ये भी बोल दीजिए कि जब भी आप ये डियो खरीदेंगे तो इस साबुन का एक सेट आपको इसी कीमत पर मिलेगा। या फिर गुड नाइट की रिफिल एमआरपी 75 और खरीदी 67 के आसपास है तो 67 या 65 उसे लगा दीजिए। मेरे कहने का मतलब किसी मार्जिन वाले आइटम में पचास रुपए कमाए तो डायरेक्ट डिस्काउंट देने के बजाय किसी दूसरे सिक्का आइटम में डिस्काउंट दे दीजिए। कॉस्मेटिक के शॉप में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट मौजूद होते हैं जो 30 से 70 प्रतिशत तक मार्जिन क्रिएट करता है और ऐसे भी बड़े ब्रांड के छोटे प्रोडक्ट होते हैं जिनमें मार्जिन 10 प्रतिशत के आसपास होता है। तो इस तरह से चाहे किराना की शॉप हो, मेडिकल स्टोर हो, स्टेशनरी की दुकान हो, बर्तन की शॉप हो, बेबी केयर शॉप हो, पान मसाले का बिजनेस हो, अपने शॉप के प्रोडक्ट प्राइस को गौर कीजिए और ऐसा कम्बो पैक खुद तैयार कीजिए कि ग्राहक दूसरे वस्तु की कीमत सुनकर चौंक जाए, अर्थात उसकी सोच से कम। या फिर पाँच सात आइटम एक साथ खरीदने वाले व्यक्ति को जो आपको कुछ कमाई देकर जाने वाला है, उसे कम से कम एक आइटम को रेट टू रेट जरूर लगाइए ताकि वो उस एक वस्तु की वजह से आपके शॉप में बार बार आए। इस तरह डील खासकर अगर आप शॉप में पहली बार आने वाले कस्टमर के साथ अपनाते हैं तो आपको क्या लगता है कस्टमर की संख्या बढ़ेगी? मेरे हिसाब से 90 प्रतिशत चांस होंगे ग्राहक के खरीदने के और दोबारा शॉप में आने के। आज डिस्काउंट तो मार्केट की परंपरा बन गई है, लेकिन चीप रेट पर बेचने की शुरुआत आपके एरिया में शायद आपसे शुरू होगा। आप कमाई करके भी सस्ते में बेचने वाले शॉपकीपर बन जाएंगे और इस तरह के डील को ग्राहक को उम्मीद से ज़्यादा देना कह सकते हैं। और अगर रेगुलर ग्राहकों के लिए ओनली कैश पेमेंट सिस्टम में ऐसा ऑफर लागू करते हैं तो उधार भी कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। अगर इस तरह के ऑफर्स आप शुरू करते हैं तो इसका एक फ़ायदा आपको ये भी हो सकता है कि जो आइटम एक्सपायरी डेट के नज़दीक आ रहा है, ऐसे वस्तु को ऑफर्स बना के बेचकर भी अपना पैसा खड़ा कर पाएंगे, आपका वो प्रोडक्ट एक्सपायरी होने से बच जाएगा। ऑनलाइन मार्केट से आजकल लोग पहले रिसर्च करते हैं किस प्रोडक्ट का मार्केट में क्या रेट चल रहा है, किसके साथ क्या खरीदने पर डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन अति आवश्यक या रेगुलर चीज़ों पर भी इस तरह का डिस्काउंट स्कीम आप सर्च करके देख लीजिए, आपको देखने को नहीं मिलेगा जो आप तैयार करेंगे। तो क्या आपको नहीं लगता इससे कुछ ऑनलाइन कस्टमर को भी जो आपके शॉप में आते हैं उन्हें अट्रैक्ट किया जा सकता है? ऑनलाइन वेबसाइट में अपने व्यापार से संबंधित आइटम की ऑफर्स को देखकर भी आप अपने व्यापार के लिए आइडियाज़ निकाल सकते हैं।
इस स्कीम का एक नेगेटिव पॉइंट भी आपको मैं बतला दूं। अगर किसी ग्राहक को कोई मार्जिनल वस्तु दिखाते हैं, कीमत बतलाते हैं, लेकिन वही आइटम उसे लो प्राइस में कहीं मिलता है, तब आपका स्कीम फेल हो जाएगा। तो ऐसे हालात में उसे दूसरे मार्जिनल आइटम की तरफ आकर्षित करने की कोशिश कीजिए ताकि ऐसे ऑफर्स के द्वारा उन्हें अट्रैक्ट किया जा सके। आज की तारीख में आपका कंपटीटर जिस कीमत पर किसी सामान को बेचता है और उस कीमत पर आपकी खरीदारी होती है, जब ये बात कोई ग्राहक आपसे कहता है तब आपकी प्रतिक्रिया क्या होती है? उस व्यापारी को अपशब्द कहते हैं, ग्राहक के सामने उसकी बुराई करते हैं, अपनी महंगे खरीदारी की दुहाई देते हैं, क्यों नहीं दे पाएंगे अपनी मजबूरी बयां करते हैं। इससे क्या ग्राहक आपकी बात मान जाता है? शायद ऐसा बहुत ही कम केस में देखने को मिलता है कि ग्राहक आपकी बात मान जाए और खरीद ले। लेकिन जहां तक मेरा अनुभव कहता है कि अगर ग्राहक को पता है कि कोई वस्तु आपके आसपास किसी शॉप में कम मिल रहा है तो उसे लाख दलील पेश कर दीजिए, आपकी बात नहीं मानेगा। वो वहीं जाएगा जहां उसे उस कीमत पर वो वस्तु मिलता है। तो फिर सही कदम क्या होनी चाहिए? अपने कॉम्पिटिटर की रणनीति को समझने का प्रयास कीजिए। वो बल्क में खरीदारी की वजह से सस्ता बेचता होगा, दूसरे आइटम में पर्याप्त कमाई की वजह से एक दो आइटम को कस्टमर अट्रैक्शन का जरिया बनाता होगा, ओल्ड स्टॉक को निपटाने के चक्कर में बेच देता होगा, कस्टमर बढ़ाने के लिए या आपसे व्यापार में आगे निकल जाने की जिद में कुछ आइटम को ऐसे कीमत पर बेचता होगा। सबसे ऊपर जिस पॉइंट को मैंने समझाया है, इस रणनीति का हो सकता है वो पहले से इस्तेमाल करता हो। दोस्तों, लोगों पर ब्लेम मत कीजिए, अपनी स्ट्रेटेजी को स्ट्रांग कीजिए। तो मेरे ख्याल से अब आपको अंदाजा लग गया होगा कि ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। आपको तो पता ही होगा कि cross selling कैसे किया जाता है। आप चाहें तो मेरा ये वीडियो देख सकते हैं, आपको अपनी रणनीति को बनाने में ये वीडियो मदद कर सकता है। आपको एक वार्निंग भी देना चाहता हूं कि जब आप अपने व्यापार के लिए रणनीति तैयार करें तो जोश में आकर अपना प्लान किसी के साथ शेयर ना करें। दुकानों की संख्या, वैरायटी की संख्या, सोशल मीडिया में एंगेजमेंट, लोगों के द्वारा लगातार नए नए चीज़ों को अपनाने की आदत, मोबाइल के द्वारा प्रोडक्ट और उसके प्राइस पता करने की आदत, पैसे बचत करने की तीव्र चाहत और जनसंख्या आदि लगातार बढ़ रहे हैं। तो अगर आप व्यापार में वर्तमान से बड़ी कामयाबी चाहते हैं तो क्या आप अपने नॉलेज को लगातार बढ़ा रहे हैं? आपको वक्त के साथ नॉलेज को लगातार बढ़ाते रहना होगा। उसके लिए भीड़ से अलग, कंपटीटर से कुछ अलग तरीका अपनाना होगा। दिमाग को धार करना होगा जो आपको आगे ले जा सके। ऐसे स्कीम लागू करने के लिए स्टार्टअप में थोड़ा परेशानी आ सकता है, लेकिन धीरे धीरे सब कुछ मैनेज करना सीख जाएंगे। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, ना मैं गिरा ना मेरे उम्मीदों के मीनार गिरे, ना मैं गिरा ना मेरे उम्मीदों के मीनार गिरे, पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार गिरे।
सवाल जहर का नहीं था, सवाल जहर का नहीं था, वो तो मैं पी गया। लोगों को तकलीफ तब हुई जब मैं जी गया। आपसे मेरा एक सवाल है, क्या ये रणनीति आपके बिजनेस में कस्टमर की संख्या बढ़ाने में मदद कर सकता है? अपना विचार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो आपको यूजफुल लगे तो दिल से एक लाइक कीजिए, पसंद ना आए तो डिसलाइक जरूर कीजिए। चैनल पर आपका पहला विजिट हो तो ऐसे वीडियो देखने के लिए m take channel को अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन की ऑल बटन घंटी को जरूर दबा दीजिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।